साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। साध संगत जी, आज मैं आप सभी के लिए एक दिल को छू लेने वाली साखी लेकर आई हूँ। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। सर्दियों का समय था, सुबह के आठ बज चुके थे, पर कोहरा घटने का नाम ही नहीं ले रहा था। बड़ी ही मुश्किल से नेहा अपनी गाड़ी बीस पच्चीस की रफ्तार से ही चला रही थी। नेहा अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने के बाद जैसे ही अपनी गाड़ी में आकर बैठी, एक तेज रफ्तार वाली कार तेजी से नेहा की कार के बगल से गुजर गई और नेहा एक अनजाने डर से सहम गई कि इस धुंध में इतनी रफ्तार ज़रूर ये गाड़ी चलाने वाला कोई पागल ही होगा। नेहा ने अपनी गाड़ी स्टार्ट की और उसकी गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी। अभी नेहा की गाड़ी करीब 200 मीटर आगे ही बढ़ी होगी कि सहसा सड़क पर लगी हुई एक भीड़ ने नेहा का ध्यान अपनी ओर खींच लिया। वहां काफ़ी लोग इकट्ठा थे, किसी विशेष चीज को घेरे हुए। नेहा अपने आप को रोक ना सकी और अपनी गाड़ी को खड़ा करके उस भीड़ का हिस्सा बन गई। नेहा ने देखा कि वहां सभी लोग एक दुर्घटनाग्रस्त गाड़ी को घेर कर खड़े थे। गाड़ी को देखकर नेहा ने सोचा, अरे ये तो वही गाड़ी है जिसने मुझे थोड़ी देर पहले डरा दिया था। और उस गाड़ी का चालक खून से सना हुआ अब भी अपनी ड्राइविंग सीट से ही जकड़ा पड़ा था, पर भीड़ में से कोई भी उसे बाहर निकालने की हिम्मत नहीं कर रहा था। सभी लोग खड़े होकर एक तमाशे का मजा ले रहे थे, जिसमें तमाशा दिखाने वाला थोड़ी देर के बाद ही मरने वाला था। नेहा ने देखा कि वो गाड़ी एक खंबे से बुरी तरह टकरा कर बिखर गई थी और उस गाड़ी का चालक कोई बीस इक्कीस साल का एक लड़का था। नेहा ने आगे बढ़कर सभी से कहा कि आप इसे अस्पताल में क्यों नहीं ले जा रहे? सभी लोग चुप थे, कोई जवाब देने को ही तैयार नहीं था। एक महाशय ने हिम्मत जुटाकर नेहा को जवाब दिया कि मैंने एम्बुलेंस को फ़ोन कर दिया है, एम्बुलेंस आधे घंटे में पहुंच ही जाएगी। ये सुनकर नेहा हैरान हो गई, कहने लगी, अरे आधे घंटे में तो ये मर चुका होगा। किसी आदमी ने पीछे से पलटवार किया, नेहा से कहा, तो आप ही इन्हें अस्पताल में क्यों नहीं ले जाती? नेहा ने कहा, ठीक है, पर आप लोग मेरी मदद करिए। अब नेहा की बात सुनते ही दो लोगों ने उस लड़के को गाड़ी से निकालकर उसे नेहा की गाड़ी में रखवाने के लिए मदद करने लगे। तभी किसी वृद्ध पुरुष ने पीछे से नेहा को सुझाव देते हुए कहा, अरे बेटा, इसे कहाँ ले जा रही हो? बेकार ही झंझट में फंसोगी, थोड़ी देर इंतजार करती एम्बुलेंस आ जाती।
ये सुनकर नेहा को बहुत गुस्सा आया और तपाक से नेहा बोल पड़ी कि अगली बार अगर आप कहीं यूं ही तड़प रहे होंगे तो भी मैं बिल्कुल ऐसा ही करूंगी। अब वो लड़का, वो घायल लड़का, वो नेहा की गाड़ी में था और दो लोग अभी भी उस घायल लड़के को पकड़कर पीछे बैठे हुए थे। उस लड़के का खून तेजी से बह रहा था। नेहा ने अपनी कार की स्पीड बढ़ा दी। लगभग पंद्रह मिनट के बाद वो लोग अस्पताल पहुंच चुके थे। अब अस्पताल में आकर तो नेहा और भी ज़्यादा हैरान हो गई, क्योंकि अस्पताल में डॉक्टरों की हड़ताल चल रही थी और अस्पताल में किसी भी मरीज को प्रवेश नहीं दिया जा रहा था। नेहा जल्दी से गाड़ी से उतरी और वहां खड़े हुए कुछ डॉक्टरों से मदद की गुहार लगाने लगी। अब वहां पर मौजूद डॉक्टर नेहा की बातों से बेफिक्र होकर बुत बनकर खड़े थे। तभी उनमें से एक बूढ़ा डॉक्टर, जो कि सबसे बड़ा लग रहा था, वो बोल पड़ा कि मैडम, ये अनिश्चितकालीन हड़ताल है, शहर के सारे अस्पताल बंद हैं। अब नेहा ने उस दुर्घटना की बात संक्षेप में उस बड़े डॉक्टर को समझा दी। अभी इस बार तो उस बड़े डॉक्टर का व्यवहार और भी रूखा और बुरा था। उन्होंने नेहा को डांटते हुए कहा, अरे मैडम, ये तो पुलिस केस है, इस लड़के को यहाँ से लेकर जाइए। तब नेहा ने कहा, सर एक बार देख तो लीजिए उस लड़के को, उस बेचारे का बहुत ज़्यादा खून बह चुका है। अगर आप लोग ऐसा कहेंगे तो कैसे चलेगा, आपको तो उस लड़के का इलाज करना चाहिए। तब वो बड़ा डॉक्टर मुंह टेढ़ा करके बोल पड़ा, क्या आपको पता है मैडम, दिल्ली के एक अस्पताल में एक लड़के ने हमारे ही महकमे के एक डॉक्टर को इतनी बुरी तरह से पीट दिया कि वो डॉक्टर कोमा में है। अब उस डॉक्टर की गलती केवल इतनी थी कि वो उस लड़के की माँ को बचा नहीं सका। अब आप ही बताओ, हम लोग दिन रात आपके लिए लगे रहते हैं और अगर आप लोग हम पर यूं जुल्म ढाएंगे तो कैसे चलेगा। अब इसमें हमारे महकमे के डॉक्टर की क्या गलती थी जो वो किसी मरीज को अगर ना बचा पाया। तब नेहा ने उस डॉक्टर से कहा, सर इसमें इस लड़के की क्या गलती है, ये बेचारा यूं ही मर जाएगा। अब इस बात का जवाब सुनकर तो नेहा और ज़्यादा हैरान हो गई। उस बड़े डॉक्टर ने संवेदनहीनता की सीमाओं को लांघते हुए कहा, मैडम इस धरने के दौरान अब तक बीस लोग तो मर चुके हैं, एक और को मर जाने दो, इक्कीस हो जाएंगे। अब यहाँ से हट जाओ, हमारा दिमाग खराब मत करो। इतना कहते हुए वो बड़ा डॉक्टर अपने फ़ोन को जेब से निकालकर कुछ अज्ञात कार्य में व्यस्त हो गया। तभी पीछे से एक आवाज़ ने नेहा का ध्यान अपनी ओर खींचा। आवाज़ थी, दीदी जल्दी आइए। नेहा मुड़कर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। गाड़ी पर पहुंचकर नेहा ने देखा कि उस लड़के की सांसें थम चुकी थी, उस लड़के की मौत हो चुकी थी।
इस पंद्रह मिनट के बेकार के झगड़े में उस बेचारे लड़के के जीवन की सांसें निकल चुकी थी। तभी उस लड़के की जेब में रखे हुए फ़ोन की घंटी बज पड़ी। नेहा बहुत ही शांत खड़ी थी और नेहा तो फ़ोन उठाने की हिम्मत भी नहीं कर पा रही थी। तभी कांपते हुए हाथों से नेहा ने उस लड़के के फ़ोन को हाथ में ले लिया। नेहा की आंखों से आंसू निकल रहे थे। नेहा ने उस लड़के की फ़ोन की स्क्रीन पर देखा तो उस पर पापा लिखा हुआ था, यानी ये फ़ोन उस लड़के के पिता का था। नेहा ने फ़ोन उठाकर अपने कान पर लगाया, बड़ी ही धीमी आवाज़ में कहा, कौन बोल रहा है? दूसरी तरफ से एक बूढ़े आदमी का जवाब आया, आप कौन हैं और मेरा बेटा सुधीर कहाँ है? नेहा ने जवाब दिया, आपके बेटे का एक्सीडेंट हो गया है और मैं उसको अस्पताल में लेकर आई हूँ, पर अस्पताल में हड़ताल होने की वजह से आपका बेटा बच नहीं सका। ये सुनकर दूसरी तरफ से आवाज़ आई, क्या कहीं तुम वही लड़की तो नहीं जो अभी थोड़ी देर पहले मेरे पास आई थी? जिस अस्पताल का आप नाम बता रही हैं, मैं उसी अस्पताल में मुख्य डॉक्टर हूँ। ये सुनकर नेहा सुन्न पड़ गई। नेहा ने मुड़कर देखा तो वही बड़ा डॉक्टर दौड़ता हुआ नेहा के पास आ रहा था। नेहा गाड़ी से दूर हट गई और वो डॉक्टर दौड़ता हुआ अपने बेटे से लिपट गया। नेहा हैरानी में पड़ी, आंसुओं से भरी हुई उस अस्पताल की ओर देखने लगी। अस्पताल पर एक प्लेट लगी थी, प्लेट चमक रही थी और उस पर लाल अक्षरों में लिखा हुआ एक शब्द और भी गहरा लग रहा था, जिस पर लिखा था सेवा ही धर्मस्य, और उसके ठीक नीचे लिखा था चौबीस घंटे सेवा उपलब्ध। उस बड़े डॉक्टर की गलती की वजह से उन्होंने अपने बेटे को ही हमेशा हमेशा के लिए खो दिया। उन्हें अपने किए पर बहुत पछतावा हुआ। उन्हें लगा कि काश अगर वो उस लड़के को देख लेते तो आज उनका बेटा जीवित होता। उस डॉक्टर ने अपना फर्ज नहीं निभाया, जिसकी सज़ा उन्हें भुगतनी पड़ी। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.